छल को धर्म बताने वाले लोगों को जरा सताता हूं मैं दुर्योधन मित्र करण की गाथा तुमें सुनाता हूं रिशीद रुवासा के मंत्र का वो सहारा था जर्म से ही ना वो मा को सुईकारा था सूरे पुत्र होकर के जो सूत वर्ण का मारा था मैं वही अभागा करण हूँ जिसे हर बार धुतकारा था मिला होता यदि अफसर मुझको तो नश्ट पार्थ का गुरूर कर देता सर्व स्रेश्ट धनुदर होने का भ्रम में पल भर में चकना चूर कर देता पांडवो पर ही महरवान रहे क्यों मेरे लिए तुम भगवान नहीं मौन रहे मेरे अपुमान पर बोलो हे मुर्दी धर क्या मैं इनसान नहीं हर बार नीच अधम कहकर क्यों सब्दो का बान हिर्दय में उतारा गया हर बार नीच अधम कहकर क्यों सब्दों का बान हिर्दय में उतारा गया मैं वही या भागा करण हूँ जिसे हर बार धुतकारा गया एक सखादुर्योधन को छोड़ सभी ने मुझसे छल किया कवच और कुंडल मांगकर इंद निथा मुझको निर्बल किया पगपग पर अभिशाप मिला किस्मत से भी मात मिला सूरे देविवी पड़े पार्थ मों में पिता का भीना साथ मिला नारी को दाओ पर रखकर तनिक भीना संताप किया हमने मित्तरता का लाज रखा तो कौन सा था पाप किया धर्मराज पतनी को हार गए वो धर्मराज भी तो लो भी था फिर बोलो हे मुर्दी धर क्या केबल दुर्योधन ही दोसी था बोलो तुमारी चलता का कितना मैं प्रमान गिनाओं रण में ता मुझे विवस्किया कि घटोदगच पे अमोग बान चलाओं चक्र भसा जब भूवी में तब चलसे मुझे पर बान चलाए थे जब हात में था विजय धनुस मेरे तब क्यों प्राण गवाए थे सामदाम दंडभेद सुत्र का में मारा था धनुस नहीं था हात मेरे इसलिए तो हारा था मैं अपना विजय छोड़ दू तू अपना गांडीव डाल दे कर दूंगा सारे अर्मान पूरे अरजुन बस माधब को इस युद्ध से निकाल दे